श्रीमत भगवत गीता दूसरा अध्याय संजय बोले उस प्रकार करणुना से व्याप्त और आसों से पूर्ण तथा व्याकुल नेत्रों वाले शोकायुक्त उस अर्जुन के प्रती श्रीकृष्ण मदूसूदन ने यह वचन कहा श्रीकृष्ण बोले हे अर्जुन तुझे इस असमय में यह मोग किसे तुप्राप्त हुआ क्योंकि ना तो यह श्रेष्ट पुरुशोद्वारा आचरित है ना स्वर्ग को देने वाला है और ना कीर्थी को करने वाला ही है अर्जुन नपुन सकता को मत प्राप्त हो तुझ में यह उचित नहीं जान पड़ती हे बरमतब फिर्दय की तुछ दुर्बलता को त्याग कर युद्ध के लिए खड़ा हो जा अर्जुन बोले हे मदुसुदन मैं रनबूमी में किस प्रकार बाणों से बीश में पिता महा और दुरुनाचारे के विरुद्ध लड़ूंगा क्यूंकि हे अरिसुदन वे दोनों ही पूजनिया है इसलिए इन महानुभव गुरुजनों को ना मार कर मैं इस लोक में बिक्षा का अनबी खाना कल्यानकारक समझता हूँ क्यूंकि गुरुजनों को मार कर भी इस लोक में रुधिर से सने हुए अल्थ और कामरूप भुगुको ही तो भोगूंगा हम यह भी नहीं जानते कि हमारे लिए युद करना और ना करना इन दोनों में से कौन सा श्रेष्ट है पत्वा यह भी नहीं जानते कि उन्हें हम जीतेंगे या हमको वे जीतेंगे और जिनको मार कर हम जीना भी नहीं चाते वे ही हमारे आत्मियत रितराश्ट के पुत्र हमारे मुकाबले में खड़े हैं इसलिए कायरता रूप दोश से उपहत हुए सभाव वाला तथा धर्म के विशय में मोहचित हुआ मैं आपसे पुछता हूँ कि जो साधन निश्चत कल्यानकारक हो वह मेरे लिए कहिए क्योंकि मैं आपका सिश्य हूँ इसलिए आपके शरन हुए मुझको सिख्षा दीजिए क्योंकि भूमी में निश्कंटक, धन धान्य संपन, राज्यों को और देवताओं के स्वामी पने को प्राप्त होकर भी मैं उस उपाई को नहीं देखता हूँ, जो मेरी इंद्रियों के स्खाने वाले शोग को दूर कर सके संजय बोले, हे राजन, निद्रा को जीतने वाले अर्जन, अंतर्यामी श्रीकृष्ण महाराज की प्रति, इस प्रकार कहकर फिर श्री गोविन भगवान से युद्ध नहीं करूंगा यह सपष्ट कहकर चुप हो गए हे भरतवंशी धृतराष्ट, अंतर्यामी श्रीकृष्ण महाराज, दोनों सेनाओं के बीच में, शोग करते हुए उस अर्जन को हसते हुए से यह वचन बोले श्रीकृष्ण भोले, ओर अर्जन, तू ना तो शोग करने युग्या मनुच्य के लिए शोग करता है और पंदितों के से वचनों को कहता है, पर अन्तु जिनके प्रांण चले गए हैं, उनके लिए और जिनके प्रांण नहीं गए हैं, उनके लिए भी पंदित जन शोग ना तो ऐसा ही है कि मैं किसी काल में नहीं था, तू नहीं था अध्वा ये राजा लोग नहीं थे, पालना ऐसा ही है कि इससे आगे हम सब नहीं रहेंगे। इसलिए हे भरत उनको तू सहन कर क्योंकि हे पुरुष्ष्ट दुख सुक को समान समझने वाली जिस धीर पुरुष को ये इंद्रियन और विशो के सयोग व्याकुल नहीं करते वह मोक्ष के योग्य होता है असत्य वस्तू की तो सत्ता नहीं है और सत्य का आभाव नहीं है इ इस अव विनाशे का विनाश करने में कोई भी समर्थ नहीं है इस नाश रहित अप्रेम में नित्य सरूप जीवात्मा के ये सब शरीर नाशवान कहे गए हैं इसलिए हे भरतवंशी अर्जुन तू युद्ध कर जो इस आत्मा को मानने वाला समझता है तथा जो इसको मरा म बानता है वे दोनों ही नहीं जानते क्योंकि यह आत्मा वास्तव में ना तो किसी को मारता है और ना किसी के द्वारा मारा जाता है यह आत्मा किसी काल में भी ना तो जनमता है और ना मरता ही है तथा ना यह उत्पन होकर फिर होने वाला ही है क्योंकि यह अर्जनमा नित्य सनातन और पुरातन है शरीर के मारे जाने पर भी यह नहीं मारा जाता है प्रिधापत्र अर्जुन जो पुरुष इस आत्मा को नाश रहे नित्य अलजन्मा और अव्याय जानता है वह पुरुष कैसे किसी को मरवाता है और कैसे किसी को मारता है जैसे मनुष्य पुराने वस् इसको जल नहीं गला सकता और वायू नहीं सुखा सकता क्यूंकि यह आत्मा अच्छेद्ध हैं यह आत्मा अध्धाइम, अकलेद्ध और नीसंदेह असोश हैं तथा यह आत्मा नित्य सर्विव्यापी, अचल, इस्थिर रहने वाला और सनातन है। पर था तुझे शोग करना उचित नहीं है। किनको यदी तो इस आत्मा को सदा जनमने वाला तथा सदा मलने वाला मानता हो, तो भी हे महबा हो, तो इस प्रकार शोग करने योगिन नहीं है। क्योंकि इस मानिता के अनुसार जनमे हुए के मिलत्यू निस्चित है। और मरे प्रकट हो जाने वाले हैं, केवल बीच में ही प्रकट है, फिर ऐसी इस्तिती में क्या शोक करना है, कोई एक महापुरुशी इस आत्मा को आस्चरे की माती देखता है, और वैसे ही दूसरा कोई महापुरुशी इसके तत्व का आस्चरे की माती वर्णन करता है, तथा दूसर कोई अधिकारी पुरुषी इसे आस्चरी की बाती सुनता है और कोई-कोई तो तुनकर भी इसको नहीं जानता है। वे सर्ग के द्वारू इस प्रकार के युद्ध को भाग्यवान शत्री लोग ही पाते हैं। तेरे वेरी लोग तेरे सामरते की निंदा करते हुए तुझे बहुत से ना कहने योग्यवचन भी गहेंगे। उससे अधिक दुख और क्या होगा। या तो तु युद्ध में मारा जाकर सुर्ग को प्राप्त होगा। अत्वा संग्राम में जीत कर पृत्वी का राज्यब होगेगा। इस कारण हे अरजुन तु युद्ध के लिए निस्चे करके खड़ा हो जा। जै पराजै लाभानी और सुख दुख को समान समझ कर उसके बाद युद्ध के लिए तयार हो जा। इस प्रकार युद्ध करने से तु पापको प्राप्त नहीं होगा। हे पर्थ यह बुद्धी तेरे लिए ज्यान योग के विशे में कही गई और अब तु इसको कर्म योग के विशे में सन्ग। जिस बुद्धी से युक्त हुआ तु कर्मों के बंधनों को भली माती त्याग देगा अर्थात सर्वता नश्ट कर डालेगा। इस कर्म योग में आरंब का अर्थात बीच का नाश नहीं है और उल्टा फल रूप दोश भी नहीं है बलकि इस कर्म योग रूप धर्म का थोड़ा सा भी साधन जनम मिर्ति रूप महान भय से रक्षा कर लेता है। कर्म फल के प्रशंशक वेद वाक्यों में ही प्रीती रखते हैं जिनकी बुद्धी में स्वर्ग ही परम प्राप्य वस्तु है और जो स्वर्ग से बढ़कर दूसरी कोई वस्तु ही नहीं है ऐसा कहने वाले हैं वे अविवे की जन इस प्रकार की जिस पुश्पित अर्था दिखाओ शोबायुक्त वार्णी को कहा करते हैं जो की जनम रूप कर्म फल देने वाली एवं भोग तथा एश्वरे की प्राप्ती के लिए नाना प्रकार की बहुत सी क्रियाओं का वर्णन करने वाली है उस वार्णी द्वारा जिनका चित हर लिया गया है जो भोग और ए पादन करने वाले हैं इसलिए तो उन भोगो एवं उनके साधनों में आसकती हीन हर्ष शोकादी दोंदों से रहित नित्य वस्तू परमात्मा में इस्थित योग शेम को ना चाहने वाला और स्वाधीन अंतहा करन वाला हो तब और से परिपूर्ण जलाशे के प्राप्त हो जाने पर छोटे जलाशे में मनुश्य का जितना प्रियोजन रहता है ब्रम को तत्व से जानने वाले ब्राम्मन का समस्त वेदों में उतना ही प्रियोजन रह जाता है तेरा कर्म करने में ही अधिकार है उसके फलों में कभी नहीं इसलिए तु कर्मों के फल का हे तु मत जो कुछ भी कर्म किया जाए उसके पूर्ण होने और ना होने में तथा उसके फल में संभाव रहने का नाम समत्व है। मुक्त हो जाता है। इससे तू समत्व रूप योग में लग जा। यह समत्व रूप योग ही कर्मों में कुशलता है अर्थात कर्म बंधनों से छोटने का उपाय है। क्योंकि समभुद्धी से युक्त ज्यानी जन्प कर्मों से उत्पन होने वाले फल को त्याक कर जन्म रूप बंधनों से मुक्त हो निर्विकार परमपत को प्राप्त हो जाते हैं। जिस काल में तेरी बुद्धी महोरूप दलदल को भली भाती पार कर जाएगी। उस समय तुप सुने हुए और सुनने में आने वाले इस लोग और परलोग संबन्दी सभी भुगों से वहराग्य को प्राप्त हो जाएग। भाती-भाती के वचनों को सुनने से विचलित हुई तेरी बुद्धी जब परमात्मा में अचल और स्थिर ठहर जाएगी। तब तु योग को प्राप्त हो जाएगा। अर्था तेरा परमात्मा से नित्य सयोग हो जाएगा। अर्जुन बोले हे केशव समाधी में इस्तित परमात्मा को प्राप्त हुए इस्तिर बुद्धी पुरुष का क्या लक्षन है। वह इस्तिर बुद्धी पुरुष कैसे बोलता है, कैसे बैठता है और कैसे चलता है। श्रीकृष्ण बोले है अर्जुन जिस काल में यह पुरुष मन में इस्तित संपूर्ण कामनाओं को भली भाती त्याग देता है और आत्मा से आत्मा में ही संतुष्ट रहता है उस काल में वह इस्तित प्रग्य कहा जाता है दुखों की प्राप्ति होने पर जिनके मन में प्रहित हुआ उस उस शुब या अशुब वस्त्व को प्राप्त होकल ना प्रिसन होता है और ना दूइश करता है उसकी बुद्धी इस्तिर है और कच्वा सब और से अपने अंगों को जैसे समेट लेता है वैसी ही जब यह पुरुष इंद्रियों के विश्व को इंद्र नहीं होती इस इस्तित प्रग्य पुरुष की तो आसकती भी परमात्मा का साक्षातकार करके निवृत हो जाती है यह अर्जुन असकती का नाश ना होने के कारण ये प्रम्थन सुभाव वाली इंद्रियां यत्न करते हुए बुद्धिमान पुरुष के मन को भी बलात कर लीती है इसलिए साधक को चाहिए कि वह उन संपूर्ण इंद्रियों को वश्मे करके समहाचित हुआ मेरे पराणने होकर ध्यान में बैठी क्यूंकि जिस पुरुष की इंद्रियां वश्मे होती है उसकी बुद्धि इस्तिर हो जाती है विशो का चिंतन करने वाले भावुद्पन हो जाता है मूड भाव से इस्मृति में ब्रह्म हो जाता है इस्मृति में ब्रह्म हो जाने से बुद्धी अर्थाध्यान शक्ति का नाश हो जाता है और बुद्धी का नाश हो जाने से यह पुरुष अपनी इस्तिती से गिर जाता है परन्तु अपने अध प्रसंता होने पर इसके संपूर्ण दुखों का अभाव हो जाता है और उस प्रसंद चित वाले कर्मयोगी की बुद्धी शेकर ही सबोर से हटकर एक परमात्मा में ही भली बाती इस्थिर हो जाती है ना जीते वे मन और इंद्रियों वाले पुरुष में निस्चात्मी का वाली नाव को वायू हर लेती है वैसे ही विशों में विशरती हुई इंद्रियों में से मन जिस इंद्रियों के साथ रहता है वह एक ही इंद्रिय है इस अयुक्त पुरुष की बुद्धी को हर लेती है इसलिए महाबाहू जिस पुरुष की इंद्रियां इंद्रियों के विशों से सब प्रकाल निग्रह की हुई है उसी की बुध्धी इस्थिर है। कमपूर्ण प्राणियों के लिए जो रातरी के समान है उस नित्य ज्यान सरूप परमानन्दी प्राप्ती में इस्थित प्रग्य योगी जागता है। और जिस नाशवान सांसारिक सुख की प्राप्ती में सब प्राणी जागते हैं परमात्मा के तद्व को जानने वाला मुनी के लिए वहरात्री के समान हैं जैसे नाना नदियों के जल सब और से परिपूर्ण अचल प्रतिष्ठा वाले समुद्र में उसको विशलित ना करते हुए ही समा जाते हैं वैसे ही सब भूग जिस इस्थित प्रग्य पुरुष में किसी प्रकार का विकार उत्पन किये बिना ही समा जाते हैं वही पुरुष परम शांती को प्राप्त होता है भोगो को चाहने वाला नहीं जो पुरुष संपूर्ण कामनाओं को द्याग कर ममता रहित एहंकारी रहित और इस्प्रहा रहित हुआ विचलता है वही शांती को प्राप्त होता है अर्थात वह शांती को प्राप्त होता है हे अरजुन यह ब्रह्म को प्राप्त हुए पुरुष की इस्तिती है इतको प्राप्त होकर योगी कभी मोहित नहीं होता और अंतकाल में भी इस ब्रह्मी इस्तिती में इस्तित होकर ब्रह्म आनंद को प्राप्त हो जाता है